प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आयोध्या पहुचे जहां उन्होंने सबसे पहले रामलला के दर्शन के और आरती भी उतारी रामलला को दान्वर प्रणाम भी किया पीएम ने रामपत पर दो किलो मीटर लंबा रोडशो शुरू किया मैं सीएम योगी आदित्तिनाद भी खुली जीप में सवार थे रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के बाद मोदी का है पहला दोरा है मैं चिनाव के बीच आयोध्या में रोडशो करने वाले मोदी पहली पीएम है रोडशो से पीएम पूरे देश को साधेंगे बता दे कि आयोध्या से भाजपा ने लल्लू सिंग को टिकेट दिया है जबकि सपा ने अवधेश प्रसाद को चुनावी मैदान में उतारा है